असलाम अलेकुम तो आल अफ यू वोप सो यू आर दूइंग टेट वालकम तो टिप्स लागेडमी एंड तोड़े वी आर कोईंग तो मेंग डिसकेशन और फॉर्थ इंपॉर्टेंट ऐसे पॉलूशन सबसे पहले हमें इसमें जो आउटलाइन है उसमें हम देखेंगे हम प पॉलूशन किसे कहते हैं पॉलूशन जो है इसको कहते हैं कि नैश्रल इंवायर्मेंट में किसी भी कॉन्टैमिनेंट्स जो डेंजरस हैं उनका एड हो जाना जो के नैश्रल इंवायर्मेंट्स जो कुदर्ती महौल है उसको अलूदा करते हैं उसको हम क्या कहते हैं पोलूशन शोल नावर बिदा प्राइज ऑफ प्रॉस्परिटी और नीचे जो है हमने इसकी जो बेसिक टाइपस हैं उनको कोट किया है जिसमें नंबर वन पे एर पॉलूशन है फिर सॉइल पॉलूशन है तो अगर हम इसके टाइपस की बात करें तो सबसे पहले हम देखते ह कियूं वड़्ती है किस तरह जो है वो जमीनी अलूदगी पेदा होती है तो उसमें हम देखें तो जो हमारे लोग हैं जब हम कुडा किरकट जो है या जो हमारा वेस्ट जो है उसको हम बाहर गलियों में पंगते हैं या जमीन प्हांगते है तो वो जो है हमारे लिए लiden pollution जो है वो cause करता है अगर हम बात करें water pollution की तो इसको हम आपी अलूदगी कहते हैं पानी की अलूदगी ये किस तरह फैलती है ये किस तरह ये formulate होती है तो उसमें हम देखें कि आपको पता है कि जो हमारी chemical industries है जो उनका wastage है उसको जो है chemicals होते हैं पानी में release कर देती है वो नदीयों में दरियाओं में या नेहरों में अपनी जो wasteful harmful chemicals होते हैं उनको जो water होता है उसमें release करती है जिसके जासे क्या होता है कि जो हमारा पानी है अलुदगा हो जाता है और उसके बाद क्या होता है कि all the aquatic life जो हमारी aquatic life है जो आप भी मखलूक है या आप भी जिन्दी है वो मतासिर होती है उसके इलावा water pollution जो है इस तरहां से जो है वो formulate होती है और अब हम बात करते हैं air pollution की के हवाई या लूदगी जिसे कहते हैं वो किस तरह आती है आपको पता है कि जो हमारी industries हैं जहां पे हम fossil fuels को या consume करते हैं तो due to the consumption of fossil fuels जिसमें हम कोईला गैस जलाते हैं लकणिया जलाते हैं तो उनकी वज़ा से जो धुमापरोड्यूस होता है वो पूरी air में जो है वो फैलता है जिसकी वज़ा से हवाल उदा हो जाती है air pollute हो जाती है और जो हमें बहुत सी जो है उसमें complications phase करनी प pollution में जो है हम vehicles को भी mention करेंगे कि जो हम गाड़یاं यूज़ करते है vehicle है जो हमारी transportation है वो भी जो है उनको धुआ है वह भी air pollution कॉस करता है और noise pollution में जो हम शोर करते है हमारी vehicles को शोर है वह noise pollution कॉस करता है और जो air pollution है आपको पहले बताया कि यह unhealthy gases कि वज़ा से जो है को जो है नहीं खतम करेंगे तो डेफिनेटली जो है फॉलूशन आपको खतम करतेगी तो इसमें जो है कॉजिस इसकी लिखी गई है वो इच अवरीटिंग जो है हमने मेंशन की और इसमें इंपोर्टन तिंग इस डाट लार्ज स्केल डिफोरेस्टेशन जो है द्रक्तों को जंगलात को द्रक्तों को खतम करें और वहां फिम ड्वैल्लमेंट करें बिल्डिंग्स बना रहें तो इसके वजह से जो है हमारी कार्बन डाग से ज्यादा रिलीज होगी और जो उसके लावा इसमें हम मैयर्स क्या ले सकते हैं कि एजुकेशन सिस्टम में जो है वो जानते होंगे कि हमारी जो ऐट्मॉसफेर इसके उपर लियर मुझूद आहो जो है वह होती है इसमें ऑक्सिजन के तीन जो है वो एक्तम्स साइलेमंट्स होते हैं जो ऑजो ऐसमें घगते हैं कि अज्या और हमें प्रोटेक्शन दे रही है हमारे ऐट्मॉसफेर को और यह सूरज या सॉलर्स जो है हमारे अदर प्लैनेट्स हैं जो सूरज है सॉलर्स सिस्टम से आने वाली जो खतरनाग डेंजऱस रेडियेशन्स हैं उनको जो है ये डिरेक्ट जो है वो एटमास्फियर में नहीं आने देती लेकिन जो हमारी जो pollution है जिसमें हर टाइप की pollution हमने डिसकस की वो दिन बाद दिन भढ़ती जा रही है तो उसकी विज़ा से हमारी ozone layer जो है वो deplete हो रही है और एक ऐसे भी एक दो areas हैं जहां पे है यह deplete हो चुकी है तो अगर हम इस थरह जो है हमारी हम अपनी pollution को control ना कर सके तो definitely एक दिन ऐसा आएगा कि जब ozone layer है जो deplete होना चुरू हो जाएगी और जो dangerous radiation है वो directly जो है वो atmosphere पर हमारी जमीन जो अर्थ है उसमें आएंगी और उसकी वज़ा से बहुत serious complications जो हम उनका सामना करना पड़ेगा जिसमें वो radiations जो है इंसानों में बहुत से भीमारियां प्यदा कर सकती है जन में skin जो problems है like cancer और यह चीज़ें जो है उसमें ज्यादा देखी जाती है अब at the end जो हम इसका conclusion लेंगे pollution is a seriously problem and needs to be solved by using the aforementioned methods by governments and individuals इन जीज़ें को जो हम पर discuss कर चुके है और अगर इस session में जो है किसी को कोई issue हो तो you can also contact me on my whatsapp as given below 0166594052 and you can also visit me on my facebook instagram lincoln id and on my email itxkh1122 at gmail.com and you can also contact us for complete notes of all syllabus subjects regarding law and you can also approach us for law admission test and law get provision on the following sources thank you so much kind regards